हेलो फ्रेंड्स, विलकम टो मेकैनिकल टेक हिंदी फ्रेंड्स, मोटर साइकल के सस्पेंशन सिस्टम के उपर में ये तीसरा वीडियो है सुरू के दो वीडियो मैंने आपको मोनो शॉकर और डूल शॉकर के बीच में क्या डिफ्रेंस है और नूर्मल सस्पेंशन और नाइट रॉक सस्पेंशन के बीच में क्या डिफ्रेंस है? इसके बारे में बताया है दोनों ही वीडियो के ा dönक में आपको डिस्केप्शन में दे दूंगा अब व्रेंट्स आज की इस वीडियो में हम मोटरसाकल के फ्रंट सस्पेंसन की बात करेंगे और इस कमपेरिजन वीडियो में हम लोग कमपेर करेंगे USD यानि कि आप side down fork suspension और telescopic fork suspension की बीच में क्या difference है मैं 11 अलग-अलग points पे इन दोनों को compare करूँगा और आपको बताऊँगा कि किन मामलों में कौन सा suspension बहतर है और आपको कौन से suspension की bike को खरीदना चाहिए तो वीडियो को पूरा देखे और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe भी जरू कर ले अब friends comparison का जो सबसे पहला point है वो है design and construction friends ये है conventional telescopic fork suspension इसके parts की बात करें तो सबसे पहले आप ये जो chrome का part देख रहे हो ये कहलाता है slider या फिर इसे fork tube भी कहा जाता है उसके बाद आप नीचे में एक और इसका important part देखेगो तो ये जो पूरा का पूरा part है ये कहलाता है slider bar या फिर इसे damping unit भी कहा जाता है और इस slider bar के अंदर में आपको spring और जो fork oil है वो देखने को मिल जाएगा अब जो उपर में ये जो fork का tube है वो triple clamp के साथ आप देख सकते हो triple clamp यहाँ पे दिया हुआ है इस triple clamp के साथ इस handle bar के साथ connected होता है ये fork tube वहीं दूसरी तरफ जो slider bar है वो इस जो हमारा wheel का spindle है उसके साथ connected होता है तो ये construction होता है अब अगर USD fork suspension के construction के बात करें तो इनका construction जो telescopic है उसके just उल्टा होता है USD में आपको उपर में slider bar देखने को मिलेगा और जो fork tube है वो नीचे में होता है तो ये basic difference है इन दोनों ही type के fork suspension के उपर में अब जो अगला point है वो है weight distribution तो मैं आपको बताओ कि जो telescopic force suspension होता है वहाँ पे क्या होता है कि चूकी जो slider bar है वो नीचे में होता है इसलिए जो आगे का चक्का होता है जो आगे का wheel होता है उसके उपर में बहुत ही ज्यादा load होता है इस वज़ा से इस तरह का जो bike होता है उसका जो front का wheel का movement होता है और जो handle का movement होता है वो थोड़ा सा stiff हो जाता है थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है इनका movement वहीं दूसी तरफ जो USD fork होता है वहाँ पे फाइदा ये होता है कि जो heavy part है जो slider बार है वो उपर में होता है handle साट्र suspension है वो कम CC की कम capacity की bike में लगा हो तब तो performance में किसी तरह का दिक्कत ने आता है handling stability सब बेतर होता है लेकिन अगर जादा CC की bike हो से high speed में चलाया जाए quickly जो turn change किया जाए lane वगरा change किया जाए उस time पे जो USD fork suspension वाली bike है उनका performance जादा बेतर होता है जादा stable होता है handling वगरा देखने को मिलेंगे उन सब में आपको USD fork suspension ही आपको देखने को मिल जाएगा अगला जो point है वो है oil seal leak अगर कभी किसी वया से oil seal का leakage हो जाए तो यहाँ पे जो telescopic fork suspension वो ज्यादा बेतर है बेतर इसलिए है कि चूकी जो हमारे USD fork suspension है वहाँ पे जो slider bar है वो उपर में होता है त तो due to gravity अगर oil से leak हो जाए तो chance है कि जो हमारा brake है जो front disc brake है जो वहाँ पे जो fork oil है उसका spray हो सकता है वो वहाँ पे जा सकता है और ये एक dangerous situation हो जाता है लेकिन telescopic fork suspension में चूकी जो slider बार वो नीचे होता है तो brake में जो हमारा fork oil है उसमें पहुचने का chances बहुत ही कम हो जाता है braking में किसी तरह का दिक्कत वहाँ पे नहीं आता है अगला जो point है वो है service and maintenance अब चूप की जो telescopic for suspension है वो conventional होता है बहुत पहले से use होता आ रहा है और इसका design construction बहुत ही simple होता है तो इनका service और maintenance ये भी बहुत ही असान और simple होता है लेकिन भाई दूसरी तरफ जो हमारा USD है उ इन्हें disassemble करना दुबारा से assemble करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है जो expert होते है वो कर पाते हैं लेकिन हर के बस की बात नहीं होता है इनका service और maintenance अच्छी तरह से कर पाना अगला जो point है वो है studiness यानि कि कौन कितना तगड़ा है तो मैं आपको बताओं कि चूप की slider bar telescopic for suspension म life भी जादा होता है अब यहां पर दूसरी तरफ usd में जो slider बार वो उपर है और जो fork tube है वो नीचे है इसलिए यह कम study होते है अगला जो point है वो है length adjustment तो मैं आपको बताओं कि जो हमारे usd forks suspension है वो fully adjustable होता है यहां पर compression rebound इन सबको length वगरा को अच्छी तरह से adjust किया जा सकत है यहां पे front में उपर में adjuster भी दिया हुआ होता है तो rider अपने riding condition के हिसाब से अपना length वगरा के हिसाब से इन्हें adjust कर सकता है telescopic को adjust करना ना तो advisable होता और मुश्किल भी होता है तो यहां पर जो usd है वो जादा बहतर हो जाता है आगला जो point है वो है heavy jerk अब गढ़े जादा हो या जो speed breaker है वो जादा उचा हो इस heavy jerk को जो telescopic fork suspension है वो अच्छी तरह से absorb कर लेता है और rider का जो experience है राइडिंग experience है वो heavy jerk वाले situation में बहतर होता है telescopic fork suspension वाली bike में तो मैं आपको बताओं कि जहां पर गढ़े वगरा हो तो वहां पर इनका performance बहतर होता है और normal रहो तो वहां पर condition में handling बहतर होने के वाई से usd का performance बहतर हो जाता है अगला जो point है वो है dirt and green अब मैं आपको बताओं कि देखिए होता क्या है कि अगर कभी वैसा जहां पर धू जादा हो तो front wheel से जितना भी kitchen वगरा उचलता है तो यहां पे telescopic suspension बेतर हो जाता है क्योंकि fork tube उपर में होता है और इस वजह से जो गंदगी है वो slider bar के अंदर में जाने का chances कम हो जाता है लेकिन usd में नीचे में fork tube होता है तो वहां पे dirt वगरा है जो debris वगरा है वहां पे जाने का chances जादा होता है और जब suspension होगा slide करेगा तो chance है कि slider bar के अंदर में इन चीजों का जाने का chances जादा हो जाता है अगला point है switch to usd अब बहुत से लोग चाते है कि वह अपने telescopic fork suspension को निकाल के उसके जगह पे usd को लगा दे क्योंकि usd जो fork होता है वो दिखने में खर्चा हो जाएगा और यह बिल्कुल भी advisable नहीं है कि usd लगाने से बहुत ज्यादा फरक तो नहीं पढ़ने वाला है तो मैं आपको बिल्कुल advise नहीं दूँगा आप usd को नहीं लगाए जो आपको गाड़ी के साथ suspension मिला आप उसे ही use करे अगला जो point है वो है cost अब sports bike वगरा है जो high cc के bikes वगरा है वहां पर आपको जो usd है वो देखने को मिलता और आपको हर एक जो price range के bike में आपको telescopic जो है वो fork suspension देखने को मिल जाता है अब friends conclusion पर हम लोग आते है कि आपको इन दोनों में से कौन सा fork suspension को चुणना चाहिए तो मैं आपको बताओं कि अग के मिट्टी वगर अगर रोड है तो मैं आपको एडवाइस करूँगा कि आप telescopic को ही चुने conventional है बहुत ही बेतर है लेकिन अगर आप high cc के bikes के लिए जा रहे है तो of course आपको इनके साथ ही जाना चाहिए यहाँ पर आपको handling stability वगरा बेतर देखने को मिलेगा high speed में वैसे आ आप मुझे comment करके जरूर बता इसके लावागर आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को subscribe भी जरूर कर ले मिलते अगले वीडियो में thanks watching this video good bye